So hey guys, welcome back to another video. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Redmi Note 10 series के बारे में। कहा जा रहा है कि ये फ़ोन इसी मंथ लॉन्च होगा, अगस्त लास्ट वीक तक शायद से, हाँ इसी मंथ लॉन्च होगा ऐसा लीक्स आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे Redmi Note 10 series के अंदर हमें दो Smartphone दिखने को मिलेगा, Redmi Note 10 और Note 10 Pro, और हो सकता है Redmi Note 10 Pro Redmi Note 10 Pro Max नाम से लॉन्च हो जाए, ठीक जैसा Redmi Note 9 series के टाइम हुआ था। दोस्तों यहाँ पे AI benchmark के ऊपर लिस्टिंग हो चुका है Redmi Note 10 series का Smartphone, और साथ ही साथ यहाँ पे हो चुका है इस फ़ोन का हैंड्स ऑन इमेज भी लीक। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे Redmi Note 10 series के अंदर हमें क्या कुछ फीचर और स्पेसिफिकेशन दिखने को मिल सकता है, इस फ़ोन का जो प्राइसिंग होगा क्या हो सकता है और कब तक इंडिया के अंदर लॉन्च होगा, सारी डिटेल इस वाली वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, बिल्कुल भी स्किप मत करना, लास्ट तक ज़रूर से बने रहना। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, लाइक भी कर लेना। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले तो दोस्तों बात कर लेते हैं Redmi Note 10 series के रिगार्डिंग जो चीज़ें कंफर्म हुआ है उन सारी चीज़ों के बारे में, फिर जाके हम एक्सपेक्टेड फीचर और स्पेसिफिकेशन भी जानने की कोशिश करेंगे। Redmi Note 10 series का जो हैंड्स ऑन इमेज लीक हुआ है ना, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। अगर फ्रंट साइड की डिज़ाइन के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको वही same similar centre punch hole display design के साथ आपको Redmi Note 9 series जैसा ही फ्रंट साइड का डिज़ाइन देखने को मिलता है। और यहाँ पे क्लियरली शो हो रहा है कि जो फिंगरप्रिंट सेंसर होगा ना, फिजिकल वाला side mounted physical fingerprint sensor के साथ आपको इस बार भी देखने को मिलेगा। तो जो यहाँ पे प्रीवियस लीक्स के अकॉर्डिंग आ रहा था कि Redmi Note 10 series जो होगा इसके अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और एमोलेड डिस्प्ले के साथ आने वाला था, लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये जो लीक इमेज है ना, इसके अकॉर्डिंग दोस्तों side mounted physical fingerprint sensor के साथ ही आपको Redmi Note 10 series देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे एक चीज़ हो सकता है कि Redmi Note 10 का जो प्रो वेरिएंट होगा ना, उसके साथ आपको AMOLED display और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाए। और जो बेस वेरिएंट होगा मतलब Redmi Note 10, ये जो वेरिएंट होगा इसके साथ आपको I P S L C D display और side mounted physical fingerprint sensor देखने को मिल जाए। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट्स में ज़रूर से मुझे बताना। दोस्तों Redmi Note 10 series के अंदर आपको परफॉर्मेंस के लिए दिया जाएगा MediaTek की तरफ से बजट कैटेगरी के अंदर में 5G रेडी चिपसेट, जो कि हो सकता है MediaTek की तरफ से 800 सीरीज़ का कोई एक चिपसेट। स्ट्रांगली चांस है कि इस फोन के अंदर आपको 820G का MediaTek Dimensity 820G chipset के साथ देखने को मिलेगा, जो कि 7 nm आर्किटेक्चर के ऊपर बेस है। और दोस्तों साथ में 5G रेडी चिपसेट है, 5G कनेक्टिविटी आपको डुअल 5G नेटवर्क का सपोर्ट भी मिल जाएगा इस चिपसेट के साथ। दोस्तों यहाँ पे Redmi Note 10 series इस फ़ोन के साथ आपको आठ जी बी का रैम वेरिएंट मिलेगा, और भी वेरिएंट मिलेगा, लेकिन आठ जी बी का जो रैम वेरिएंट है ये लीक हो चुका है। और अगर फाइनली बात करें Launch date एंड प्राइस के बारे में, तो कहा जा रहा है Redmi Note 10 series जो होगा अंडर 15,000 से स्टार्ट होगा Redmi Note 10, और जो प्रो वेरिएंट होगा ज़्यादा से ज़्यादा अंडर 20,000 के आसपास में लॉन्च होगा। दोस्तों यहाँ पे Launch date इसी मंथ हो सकता है अगस्त लास्ट वीक। और दोस्तों चाइना के अंदर ही सबसे पहले लॉन्च होगा जैसा होता है, फिर जाके एक से दो महीने के अंदर में आपको इंडिया के अंदर भी दिखने को मिलेगा Redmi Note 10 series। दोस्तों एक से दो महीने के अंदर में यानी कि अक्टूबर या तो फिर नवंबर के बीच में आपको Redmi Note 10 series देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे 5G ready device होगा, अंडर 15,000 में लॉन्च होगा। MediaTek Dimensity 800 series जैसा चिपसेट आपको मिलेगा। तो क्या आप इस फ़ोन के लिए एक्साइटेड हो? क्या आप इस फ़ोन के लिए वेट करना चाहोगे? सब कुछ नीचे comment सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताना। सो, आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।